Assalam o Alaikum Friends, मैं हूं आपका होस्ट असलान और आप देख रहे हैं ARSL Tech Youtube Channel। आज की इस वीडियो में हम flutter की सीरीज़ को कंटिन्यू करते हुए हम आज के इस टॉपिक में listview की इम्प्लीमेंटेशन को देखने वाले हैं कि किस तरह हम listview को flutter ऐप में इम्प्लीमेंट करते हैं। सो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे सब्सक्राइब भी कर लें और साथ वाले बेल आइकन पर भी प्रेस करते हैं ताकि आपको हर आने वाली latest videos की नोटिफिकेशंस मिलती रहें। सो चलें स्टार्ट करते हैं आज की हमारी वीडियो। सबसे पहले अब आपने अपने flutter प्रोजेक्ट को ओपन करना है जिसमें आप ये तमाम इम्प्लीमेंटेशन जो है वो यूज़ करना चाहते हैं या इम्प्लीमेंट करना चाहते हैं। तो अब हम बेसिकली क्या करेंगे कि हमारे पास यहाँ पर एक फ़ाइल ओपन है। बेसिकली ये आ, कोई भी नहीं, बिल्कुल सिंपल हमने एक विजेट यूज़ किया है, स्टेटलेस विजेट है। और हम, हम यहाँ पर क्या करेंगे, बेसिकली listview सबसे पहले तो एक मटेरियल ऐप विजेट यूज़ करेंगे जिसके अंदर हम लेआउट डिज़ाइन करेंगे। लेआउट डिज़ाइन करने के बाद हम listview को यूज़ कर सकेंगे। हम यहाँ पर रिटर्न करेंगे मटेरियल ऐप, ठीक है। मटेरियल ऐप के बाद आ, हम यहाँ पर इसकी बॉडी को स्टार्ट करेंगे, ठीक है। मटेरियल ऐप यूज़ कर लिया। मटेरियल ऐप के अंदर बेसिकली हमने यहाँ पर टाइटल प्रोवाइड करना होता है। सो टाइटल हम यहाँ पर रख लेते हैं व्यू, ठीक है, listview हम रख लेते हैं। और उसके साथ साथ मटेरियल ऐप में हमारे पास जो सेकंड इसमें पैरामीटर आएगा वो आएगा होम का, ठीक है। होम हम यहाँ पर रख लेंगे स्कैफोल्ड। ऑलरेडी हम काफ़ी दफ़ा डिस्कस कर चुके हैं कि ये स्कैफोल्ड क्या है, मटेरियल ऐप क्या है। सो अब हम इसको जस्ट सिंपली जो है वो इम्प्लीमेंट ही करेंगे। स्कैफोल्ड के अंदर हमारे पास आपको पता है कि ऐप बार आती है, तो ऐप बार हमारे पास डिज़ाइन हो जाता है। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, ऐप बार, ऐप बार के अंदर हम यहाँ पर टाइटल सेट करेंगे, ठीक है। टाइटल हमारे पास आ जाएगा टेक्स्ट, ये भी ठीक हो गया। हमने ऐप बार यूज़ कर लिया, होम में हमने स्कैफोल्ड यूज़ किया, ऐप बार यूज़ किया। उसके अंदर हम यहाँ पर मटेरियल ऐप में बॉडी यूज़ करेंगे, बॉडी का पैरामीटर यूज़ करेंगे। इस बॉडी के अंदर हम बेसिकली अपनी listview को ही यूज़ करने वाले हैं। तो हम यहाँ पर करेंगे listview। Listview के भी बेसिकली हमारे पास कुछ आइटम, सर्टन आइटम्स होते हैं जिनको हम ये कह देते हैं चिल्ड्रन होते हैं, और उसके बाद हमारे पास लिस्ट टाइल्स आती हैं। तो सबसे पहले तो हम चिल्ड्रन को यहाँ पर डिफ़ाइन करेंगे, ठीक है। चिल्ड्रन के डिफ़ाइन करने के अंदर हमारे पास यहाँ पर आएगा लिस्ट टाइल। एक लिस्ट टाइल हमारे पास एक आइटम होगा। हम यहाँ पर यूज़ करेंगे लिस्ट टाइल। लिस्ट टाइल एक आइटम को शो करता है, ये बात हमेशा याद रखिएगा। लिस्ट टाइल में हमारे पास लीडिंग जो होता है, लीडिंग ये बेसिकली हमारे पास आइकन आ जाता है, या आप इसमें और भी कुछ चीज़ रख सकते हैं। तो हम यहाँ पर आइकन यूज़ कर लेते हैं।
आइकन के अंदर आप इसके बिल्ट इन काफ़ी flutter में प्रोवाइड किए जाते हैं, आप कोई भी यहाँ पर यूज़ कर लेते हैं। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर यूज़ करता हूँ मैप का, फर्स्ट मैं ये यूज़ करता हूँ। अब आप देखें तो हमारे पास ये फर्स्ट स्टाइल है, ठीक है। अब आप यहाँ पर इन्वर्टेड कॉमा यूज़ करें, ठीक है, और यहाँ पर इसी को कॉपी करके आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर ये देखें सेकंड टाइल आ गया, अब यहाँ पर ये थर्ड टाइल आ गया। अब आप इनको चेंज कर सकते हैं। सबसे पहले तो मैं यहाँ पर इसके टाइटल को डिफ़ाइन करता हूँ। फर्स्ट टाइल के अंदर टाइटल जो हम यहाँ पर रखेंगे वो हमारे पास आएगा टेक्स्ट, और यहाँ पर हम रख देंगे मैप रख देते हैं, ठीक है, मैं मैप रख देता हूँ। सेकंड हम यहाँ पर रख लेंगे एल्बम, एल्बम रख लेता हूँ। तो इस सिमिलरली इसी तरह हम इसके टेक्स्ट को भी यहाँ पर डिफ़ाइन करेंगे जो कि हमारे पास यहाँ पर आ जाएगा। तो अब ये देखिए आपको एरर प्रोवाइड कर रहा है। बेसिकली ये हमारे पास आएगा फ़ोटो, फ़ोटो एल्बम होगा, जस्ट एल्बम जो वो यहाँ पर वर्क नहीं कर रहा। तो अब हम यहाँ पर भी इसको टाइटल में रख लेते हैं जी एल्बम या फ़ोटो एल्बम या जो भी आप कह लें, आप लिस्ट में जो जो आइटम्स रखना चाहते हैं वो आप रख सकते हैं। थर्ड हमने यहाँ पर क्या करना है, ये जो टाइटल है इसी को हम कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट करते हैं और यहाँ पर थर्ड आइटम आप अपनी जो वो रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग ही ये तमाम चीज़ें जो वो रखेंगे। हम यहाँ पर रख लेते हैं फ़ोन। तो ये जो मैंने रखी, और दूसरी बात ये बार बार हम ये कर रहे हैं, एक मिस्टेक कर रहे हैं कि इसकी जो स्पेलिंग है वो स्मॉल ही रखनी है ताकि आपका आइकन जो वो आ जाए और कोई भी एरर ना आए, ठीक है। तो अब हमारी जो इम्प्लीमेंटेशन है वो यहाँ पर कंप्लीट हो गई है। अब हम अपनी ऐप को जो है वो रन करते हैं और देखते हैं कि क्या रिज़ल्ट है। आप देख सकते हैं हमारी एप्लीकेशन यहाँ पर रन हो चुकी है और आप देखें किस तरह हमारी जो listview थी उसके अंदर हमारे ये तीनों जो आइटम्स थे वो हमें यहाँ पर शो हो चुके हैं। फर्स्ट है हमारे पास मैप, सेकंड है फ़ोटो एल्बम और थर्ड है हमारे पास फ़ोन। तो ये बेसिकली हमारे पास हो गई है लिस्ट की इम्प्लीमेंटेशन। सो ये था आज का हमारा सिंपल सा ट्यूटोरियल जिसमें हमने देखा है कि किस तरह हम listview को flutter में यूज़ करते हैं, उसे किस तरह हम इम्प्लीमेंट करते हैं। सो वीडियो अगर पसंद आई तो लाइक करना ना भूलिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में किसी इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए ARSL Tech की तरफ से अल्लाह हाफिज़।